ओम शांति। आज 26 सितंबर 2022 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज की मधुर मुरली में बाबा ने इस यज्ञ का महत्व समझाया। स्वयं निराकार परमात्मा ने प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा ये यज्ञ रचा है, जिसका नाम है राजस्व अश्वमेध अविनाशी ज्ञान यज्ञ, रुद्र ज्ञान यज्ञ जिसे कहते हैं। इस यज्ञ में अनेक प्रकार के विघ्न भी पड़ते हैं, लेकिन आप ब्राह्मण आत्माएं इस यज्ञ की रक्षक आत्माएं हो। आपको इस यज्ञ की रक्षा करनी है। ब्राह्मण गायन योग्य तो हैं, लेकिन पूजन योग्य नहीं। बहुत ही गहरी बात आज बाबा ने समझाई कि जब तुम बच्चों में ज्ञान की प्रकाष्ठा हो जाएगी तो तुम्हारी अवस्था अचल अडोल बन जाएगी, आपकी स्थिति कर्मातीत बन जाएगी, आपको माया के तूफान परेशान नहीं करेंगे। भले कितने भी तूफान आए, आपको एक बाबा की याद में रहकर बाबा से ही गाइडेंस लेते रहना है कि इस परिस्थिति में मुझे क्या करना है। अब तक गीत सुनते आए, अब गीतों का अर्थ समझना है, बुद्धि में रखना है कि बाबा हम सबको सतयुगी दुनिया का वर्षा देने आए हैं। बाबा कहते मैं वर्षा देता हूँ, रावण श्राप देता है। ये भूल और अभूल का खेल है। जब ये ज्ञान की बातें तुम बच्चे भूल जाते हो तो जैसे कि जीवन बंध में चले जाते हो। बाबा का बनते हो तो एक सेकंड में जीवन मुक्ति मिलती है। ये पढ़ाई उसी की बुद्धि में बैठेगी जो हर रोज़ पढ़ते हैं। अच्छी रीति पढ़ने वाले बच्चों की बुद्धि में ये ज्ञान रतन ठहरेंगे। उन्हें नशा रहेगा कि स्वयं भगवान मुझे पढ़ाते हैं। वही नॉलेजफुल हैं, वही प्रिंसिपल हैं, वही एक्टर हैं, वही डायरेक्टर हैं। बाबा स्वयं पढ़ाने के लिए आते हैं तो अच्छी रीति पढ़ना है। मुरली से बहुत प्यार होना चाहिए। यहाँ बाबा कहते जब आप सुनते हो तो ये ज्ञान भी है और योग भी है। मुरली से बहुत प्यार होना चाहिए। कैसे भी करके अच्छी रीति पढ़ना है। बाबा को पाया, सब कुछ पाया। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। बाबा कहते मीठे बच्चे, रूहानी बाप ने ये रुद्र ज्ञान यज्ञ रचा है। इस यज्ञ के रक्षक तुम ब्राह्मण हो। तुम गायन लायक बनते हो, लेकिन अपनी पूजा नहीं करा सकते।
तुम गायन लायक तो बनते हो, लेकिन अपनी पूजा नहीं करा सकते हो। क्वेश्चन है, तुम बच्चों में जब ज्ञान की प्रकाष्ठा हो जाएगी तो उस समय की स्थिति क्या होगी? जब आप में ज्ञान की प्रकाशता हो जाएगी तो उस समय की स्थिति क्या होगी? उस समय तुम्हारी स्थिति अचल अडोल होगी। किसी भी प्रकार के माया के तूफान हिला नहीं सकेंगे। तुम्हारी कर्मातीत अवस्था हो जाएगी। अभी तक ज्ञान की पूरी प्रकाष्ठा न होने के कारण माया के तूफान स्वप्न आदि आते हैं। ये युद्ध का मैदान है। नई नई आशाएं प्रकट हो जाएंगी, परंतु तुम इसमें डरना नहीं। भले नई नई आशाएं प्रकट हों, आपको डरना नहीं। बाबा से श्रीमत ले आगे बढ़ते रहना है। गीत है तुम्हें पाके हमने जहाँ पा लिया, जमी तो जमी आसमां पा लिया। ओम शांति। गीत तो बच्चों ने बहुत बार सुने, अब उसके अर्थ में टिकना है। लक्ष्य को पकड़ लिया। अभी हम बेहद बाप से बेहद का वर्षा ले रहे हैं, जिसको आधा कल्प से याद किया। रावण वर्षा छीनते हैं, दुनिया वाले इस बात को नहीं जानते। तुम बच्चे जानते हो ये रुद्र ज्ञान यज्ञ है, कोई मनुष्य का नहीं। प्रजापिता ने यज्ञ नहीं रचा, ये रुद्र ज्ञान यज्ञ है। ज्ञान सागर शिव ने यज्ञ रचा है। यज्ञ तो अनेक प्रकार के रचते हैं, जैसे दक्ष प्रजापति कहते हैं। अब दक्ष प्रजापति तो है नहीं, ब्रह्मा है प्रजापिता। दक्ष प्रजापति अक्षर नाम कहाँ से आया? बाबा समझाते ये रॉन्ग बनाया हुआ है। शास्त्रों में लंबी चौड़ी कथाएं लिख दी हैं। अब बाबा कहते जो भी सुनते आए हो सब भूलो, मैं जो तुम्हें सुनाता हूँ वह सुनो। प्रजापिता तो एक ही होगा। जो भी यज्ञ रचते हैं वो है मटेरियल यज्ञ, ये है रूहानी बाप का रूहानी यज्ञ। इसमें ब्राह्मण चाहिए, वह ब्राह्मण तो है कुख वंशावली, तुम हो मुख वंशावली। मुख वंशावली कभी पुजारी हो ना सके। तुम पूज्य बनते हो, वह है पुजारी। तुम गायन लायक बनते हो, तुम्हारी पूजा भी नहीं हो सकती। अगर देहधारी की पूजा करते हैं तो वो रॉन्ग है। पवित्र हैं ही सतयुग में देवताएं। हिंदुओं की रस्म रिवाज है जो स्त्री को कहा जाता पति तुम्हारा गुरु ईश्वर सब कुछ है, तो पति के चरण धोकर पीती है। आजकल तो वो रिवाज नहीं है। सिविल मैरिज में अक्षर नहीं निकालते कि पति तुम्हारा गुरु ईश्वर आदि है। ये सब है ठगी। इसने चित्र भी ऐसा बनाया कि लक्ष्मी नारायण के पांव दबा रही है। समझते हैं वह भी ये सब करती थी। हिंदू नारी को ये करना चाहिए। हाफ पार्टनर से धंधा कराया जाता है क्या?
बाबा पूछ रहे हैं कि स्त्री जो आपकी हाफ पार्टनर है, क्या उससे ये धंधा कराया जाता है क्या? किस्म किस्म के होते हैं, तो जो रस्म देखते हैं वो चित्र बना देते। अब वहाँ ऐसे थोड़ा ही हो सकता जो लक्ष्मी बैठ पाँव दबाई। बाबा कहते मैं द्रौपदी के आके पाँव दबाता हूँ। उन्होंने फिर श्री कृष्ण का रूप दे दिया। ये सब है व्यर्थ बातें। वहाँ राम को तो चार भाई होते नहीं, वहाँ बच्चा भी तो एक होता है, चार बच्चे कहाँ से आए? बाबा कहते मैं तुम्हें इन सब शास्त्रों का सार समझाता हूँ। ये बातें तुम बच्चों को समझाई जाती, तुम समझा सकते हो। बाबा कहते तुम ये जो कसम उठवाते हो वो झूठा उठवाते हो। अब कहते गीता कृष्ण ने गाई, हाथ में गीता उठवाते हैं। फिर कहते ईश्वर को हाजिर नाजिर जान, सच बोलना। श्री कृष्ण भगवान को हाजिर नाजिर जान ये नहीं कहते, ईश्वर के लिए कहते। तो श्री कृष्ण गीता का भगवान है, अब ये बुद्धि से निकाल दो। झूठा कसम होने के कारण उनमें ताकत नहीं रही। एक्यूरेट है एक धर्मराज, सुप्रीम जज वही सच्चा है। सतयुग में जज आदि होते नहीं, क्योंकि वहाँ कोई ऐसी बात नहीं होती। सब हिसाब किताब चुकतू कर वहाँ चले जाएंगे। फिर नए सिर सतो प्रधान सतो रजो तमो में आएंगे। हर वस्तु जो तुम देखते हो नई से पुरानी जरूर होती है। दुनिया भी नई से पुरानी होती है। ये पुरानी दुनिया है, परंतु कितने तक पुरानी है किसी को पता नहीं। सदैव चार भागों में बांटा जाता। ये भी चार युग हैं, पहले नया, फिर चौथा पुराना, फिर आधा पुराना, फिर सारा ही पुराना हो जाता, बिल्कुल ही टूटने के लायक हो जाता। इस कल्प की आयु पाँच हजार वर्ष है। अब तुम हो अंत में, अंतिम जन्म में तुम बाप से वर्षा पाते हो इक्कीस जन्मों के लिए। सतयुग त्रेता में इक्कीस जन्म, द्वापर कलयुग में तिरसठ जन्म क्यों होते? क्योंकि पतित बनने से आयु कम हो जाती है, आधा कल्प आयु बड़ी होती है। अब तुम योग सीखते हो, सतयुग त्रेता में आयु बड़ी होती है, द्वापर कलयुग में कम हो जाती है। तुम बच्चे यहाँ योग व याद सीखने के लिए नहीं आए हो, यहाँ आते हो सम्मुख मुरली सुनने। मुरली तो बहुत प्यारी लगती है, योग तो तुम कहाँ भी बैठ के कर सकते हो। स्टूडेंट के इम्तिहान का जब टाइम होता है, कहाँ भी होंगे, बुद्धि में इम्तिहान की बातें घूमती रहेंगी। यहाँ तुम्हारी पढ़ाई और योग इकट्ठे है, पढ़ाने वाले को भी याद करना है। बाबा कहते माँ में कम याद करो, भूल से श्री कृष्ण का नाम डाल दिया। सन्यासी आदि तो श्री कृष्ण को याद करते नहीं, बाकी किसने कहा मन मना भव, तत्व ब्रह्म तो नहीं कह सकता। बाप इस मुख का आधार लेके कहते बच्चे माँ में कम याद करो। ज्योति बिंदु शिव बाबा ब्रह्मा तन से कहते हैं, ब्रह्मा मुख कमल से माँ में कम याद करो।
ये सब पॉइंट्स बुद्धि में धारण करनी होती हैं, फिर समझाना होता है। कांग्रेसी लोग कितना आवाज़ से बोलते थे, उनका लीडर था बापूजी, वो था जिस्मानी बापूजी, ये है फिर रूहानी बाप। वो जिस्मानी बाप, ये रूहानी बाप। सभी का बाप तो गांधी जी हो ना सके, उनको राष्ट्रपिता कहते हैं, विश्वपिता तो नहीं कहते। शिव बाबा तो सबका बाप है, ब्रह्मा भी बाप है ज़रूर, परंतु इस समय सिर्फ तुम उन्हें जानते हो, सारी दुनिया तो नहीं मानेगी क्योंकि समझते नहीं। यहाँ बापू निराकार शिव बाबा को कहते, वह सभी का बाप है। बच्चों को कितनी पॉइंट समझाते, कभी आत्मा पर, कभी परमात्मा पर, कभी शास्त्रों पर। ढेर के ढेर भारत में शास्त्र हैं, और धर्म वालों का तो एक ही शास्त्र होता, यहाँ तो अनेक शास्त्र हैं। फॉलोअर्स भी जो कुछ सुनते सत सत करते रहते, एम ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं, लक्ष्य कुछ नहीं। जैसे राधा स्वामी पंथ है, अब नाम तो रखा है राधा स्वामी, राधे का स्वामी तो श्री कृष्ण है। वास्तव में जिस रूप में भारतवासी श्री कृष्ण को समझते हैं वैसे है नहीं। राधे तो कुमारी है, श्री कृष्ण कुमार है, फिर कृष्ण का स्वामी कैसे कहेंगे? अब स्वयंवर के बाद लक्ष्मी नारायण बने तब स्वामी कहा जाए। छोटेपन में तो आपस में खेल पाल करते हैं, तो वह कोई पक्का स्वामी थोड़े हुआ। बहुत हैं जो सगाई को भी तोड़ देते हैं। अब लक्ष्मी नारायण तो दिखाते हैं, परंतु नारायण के बाप का नाम क्या है कभी बता ना सके। अब श्री कृष्ण के माँ बाप दिखाते, राधे और कृष्ण दोनों के माँ बाप अलग अलग थे। राधे और श्री कृष्ण, राधे और जगह की थी, श्री कृष्ण और जगह का। सत्युग की बातों का सारा अगड़म बगड़म कर दिया, मिक्स कर दिया। लक्ष्मी नारायण के माँ बाप का नाम कहाँ, नारायण का बर्थ कहाँ, कोई भी नहीं जानते। राधे कृष्ण ही लक्ष्मी नारायण बनते हैं। बाबा कहते भक्ति मार्ग की कितनी बड़ी सामग्री है। ज्ञान में तो सिर्फ बीज को जानना होता है, बीज के ज्ञान से सारा झाड़ बुद्धि में आ जाता। जानते ऊंच ते ऊंच भगवान है जो परम धाम में रहते हैं, वहाँ तो सब आत्माएं रहती। सूक्ष्म वतन में है सिर्फ ब्रह्मा विष्णु शंकर। ब्रह्मा और विष्णु तो पुनर्जन्म में आते हैं, बाकी शंकर नहीं आता। जैसे शिव बाबा सूक्ष्म है, ऐसे शंकर भी सूक्ष्म है। उन्होंने फिर शिव शंकर को इकट्ठा कर दिया है, तो अलग अलग ना। शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा स्थापना, विष्णु द्वारा पालना, शंकर द्वारा विनाश कराते हैं। ब्रह्मा सो विष्णु हो जाता, ब्रह्मा सरस्वती सो लक्ष्मी नारायण बनते हैं। तत्वम, तुम भी देवता घराने के हो, तो बाप तुम्हें सब राज समझाते, बाकी धारणा करने वाले नंबरवार हैं। जिसने जो पद कल्प पहले लिया था वही पुरुषार्थ चल रहा है। पुरुषार्थ बिगर प्रारब्ध बन ना सके। पुरुषार्थ से समझा जाता, कल्प पहले भी इसने इतना किया था, अब तुम्हारी पढ़ाई चल रही है। रुद्रमाला विष्णु की माला गाई जाती है, बाकी ब्राह्मणों की माला है नहीं, क्योंकि पुरुषार्थी हैं। रुद्रमाला अर्थात शिव बाबा के बच्चे, वही फिर विष्णु की माला बनते हैं, लेकिन जो ब्राह्मण हैं उनकी माला नहीं बन सकती। क्यों नहीं बन सकती? क्योंकि वो पुरुषार्थी हैं। आज अच्छा चलते हैं, कल माया का घूसा लग जाता। रुद्रमाला बनने से फिर ट्रांसफ़र हो जाएंगे। ब्राह्मण तो पुरुषार्थी हैं, आज अच्छा चलते हैं, कल गिर पड़ते हैं, तो माला बन ना सके। आगे माला बनती थी, फिर तीन चार नंबर में आने वाले आज है नहीं। ये युद्ध का मैदान है। कुछ भी बात समझ में ना आए तो पूछो, क्योंकि तुम्हें औरों को भी समझाना है। कुछ भी बात समझ में ना आए तो पूछो, क्योंकि तुम्हें औरों को भी समझाना है। कच्चे जो हैं वो मूंझ पड़ते हैं। ब्राह्मणों में भी नंबरवार हैं, कोई कोई तो पूछते भी हैं। बाबा ने समझाया, माया के तूफान बहुत आएंगे, तो हम उन पर कैसे विजयी बने। अनुभवी टीचर ना हो तो कैसे समझा सकेगी? अगर टीचर को इन बातों का अनुभव ना हो तो औरों को कैसे समझाएगी? बाबा समझाते माया के तूफान, स्वप्न आदि सब आएंगे। जब तक ज्ञान की पूरी प्रकाष्ठा आ जाए, कर्मातीत अवस्था हो, इस समय बहुत आएंगे। बूढ़ों को और ही जवान बना देंगे, नई नई आशाएं प्रकट करेंगे। तुम कहेंगे आगे तो कभी ऐसे ख्याल भी नहीं आते थे। अरे युद्ध के मैदान में तुम अब आए हो। वैद्य लोग कहते हैं इस दवाई से बीमारी सारी बाहर निकलेगी। तो बाबा अनुभवी है, सब कुछ बताते रहते, जरा भी डरना नहीं। कहते ज्ञान में आने से तो पता नहीं क्या हो गया, इससे तो भक्ति अच्छी। बाबा कहते भले जाओ भक्ति में, वहाँ तुम्हें तूफान नहीं आएंगे। बाबा सब बातें समझाते, रोज सुनने वालों की बुद्धि में पूरी धारणा होगी। मुख्य है ही नॉलेज से काम, फिर भले कहाँ भी जाओ, मुरली तुम्हें मिलती रहेगी। मुरली पढ़ने की मिलिट्री में भी मना नहीं हो सकती। मिलिट्री को ऐसे थोड़ी कहेंगे कि बाइबल व ग्रंथ आदि नहीं पढ़ो, सब पढ़ते हैं, उनके मंदिर भी होते हैं, तो मुरली कहाँ भी मिल सकती है, फिर भी लक्ष्य तो मिला हुआ है। मुख्य बात है बाप का परिचय देना। पहले तो निश्चय बैठे कि हमें पढ़ाने वाला नॉलेजफुल गॉड फादर है। पक्का निश्चय बैठे हमें पढ़ाने वाला गॉड फादर है, तब और बातों को समझ सके। गॉड फादर कैसे आके पढ़ाते हैं किसी को पता नहीं। लिखा हुआ है भगवान उवाच, उनका नाम शिव है, परमात्मा है, परम अर्थात सुप्रीम, परम धाम में सब रहते हैं। आत्माओं में भी सुप्रीम पार्ट तो किसका होगा ना।
उनको क्रिएटर, डायरेक्टर, मुख्य एक्टर कहा जाता है। वो है रचयिता, करण करावनहार, फिर पार्टधारी भी है। इसमें आकर कितना पार्ट बजाते जिससे भारत स्वर्ग बनता है। ऊंच ते ऊंच बाप शिव बाबा आया, क्या आके किया कुछ नहीं जानते। कल्प की आयु ही लंबी कर दी। बाबा कहते मुझे आना है कलयुग अंत सतयुग आदि में। सतयुग में लक्ष्मी नारायण का राज्य था, पावन दुनिया थी। हम सो पावन फिर हम सो पतित। चढ़ती कला उतरती कला कैसे होती है, ये सब तुम्हारी बुद्धि में है। बाबा कहते बच्चे सबको बाप का परिचय देते रहो। मुख्य कार्य है सबको शिव बाबा का परिचय देते रहो। बाप जब स्वर्ग का रचयिता है तो ज़रूर हमें स्वर्ग की बादशाही मिलनी चाहिए। भारत को थी, अब नहीं है, इसलिए भगवान को आना पड़ता। भारत ही शिव बाबा का बर्थ प्लेस है। आकर तुम्हें स्वर्गवासी बनाया था, अब तुम भूल गए हो। भूल और अभूल का ये खेल है। बाप स्वर्गवासी बनाते हैं, माया भुला देती, ये भूल अभूल का खेल है। इस नॉलेज को भूलने से फिर उतरती कला होती है। एक सेकंड में जीवन मुक्ति, चढ़ती कला। जीवन बंद में कितना समय लगा, ये बातें शास्त्रों में थोड़े ही हैं, जनक की बात है ना। बाबा कहते जो कुछ पढ़ा सब भूल जाओ। बाप टीचर सतगुरु मैं ही हूँ, इक्कीस जन्म का तुमको वर्षा देता हूँ, फिर भी ओहो मम माया तुम कब्रिस्तानी बना देती हो। शिव बाबा परिस्तानी बनाते हैं। माया बहुत बच्चों को धोखा देती है क्योंकि श्रीमत पर ठीक रीति नहीं चलते हैं। माया धोखा क्यों देती है? क्योंकि श्रीमत पर ठीक रीति नहीं चलते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्किलदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार, मुरली हर रोज़ ज़रूर पढ़नी है। माया के तूफानों से डरना नहीं है। किसी भी प्रकार के धोखे से बचने के लिए श्रीमत लेते रहना है। पढ़ाई और योग दोनों इकट्ठे हैं, इसलिए पढ़ाने वाले बाप को याद करना है। निश्चय बुद्धि बनना और बनाना है। बाप का ही परिचय सबको देना है। निश्चय बुद्धि बनना और बनाना है, बाप का परिचय सबको देना है। वरदान है अकाल तख्त पर बैठकर कर्म इंद्रियों से सदा श्रेष्ठ कर्म कराने वाले कर्म योगी भव।
कर्म योगी वह है जो अकाल तख्त नशीन, अर्थात स्वराज्य अधिकारी और बाप के वर्षे के राज्य अधिकारी हैं, जो सदा अकाल तख्त पर बैठकर कर्म करते हैं, उनके कर्म श्रेष्ठ होते हैं, क्योंकि सब कर्म इंद्रियाँ लाउड ऑर्डर पे रहती हैं। अगर कोई तख्त पर ठीक ना हो तो लाउड ऑर्डर चल नहीं सकता। तो तख्त नशीन आत्मा सदा यथार्थ कर्म यथार्थ कर्म का प्रत्यक्ष फल खाने वाली होती है, उसे खुशी भी मिलती है तो शक्ति भी मिलती है। ऐसी आत्मा को जो यथार्थ कर्म करती है उसे खुशी भी मिलती है, शक्ति भी मिलती है। इस लोगों ने ब्रह्मा बाप के प्यारे वह हैं जिनका ब्राह्मण कल्चर से प्यार है। ब्राह्मण कल्चर सुबह से लेकर रात तक जो हमको बाबा ने सिखाया, ब्राह्मणों को कितने बजे उठना है, कितनी देर योग करना है, कर्म क्षेत्र पर कर्म करते हुए लौकिक में भी कैसे रहना है, लौकिक में रह, रहते भी अलौकिकता नजर आए, ये सारा ब्राह्मण कल्चर है। बाबा को वही बच्चे प्यारे हैं जिन्हें ब्राह्मण कल्चर से प्यार है। आज हम अभ्यास करेंगे भ्रिकुटी सिंहासन पर विराजमान मैं स्वराज्य अधिकारी कर्म योगी आत्मा हूँ। भ्रिकुटी सिंहासन पर मैं आत्मा राजा विराजमान हूँ। मैं स्वराज्य अधिकारी आत्मा हूँ। मैं मन बुद्धि संस्कार की मालिक हूँ। बाबा ने मुझे यथार्थ बुद्धि दी है। परमात्मा शक्तियों को फाउंटेन की तरह अपने में आता देखें। परमात्मा शक्तियाँ निरंतर मुझ आत्मा पर पड़ रही हैं। मैं अकाल तख्त पर बैठकर अपने स्वराज्य को चला रही हूँ। शुक्रिया बाबा, आपने कर्म योग सिखाया, यथार्थ कर्म सिखाए। शुक्रिया, शुक्रिया।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त GYANMOTI.